कभी कभी जिन्दगी हमें ऐसे मोर पर ले आती है, जहां हम खुद को अकेला और हारा हुआ महसूस करते हैं। सपने तूट जाते हैं, रिष्टे बिखर जाते हैं, और हमें लगता है कि अब आगे का रास्ता नहीं बचा। लेकिन क्या आप जानते हैं, ऐसी ही चुनौतियों के बीच छिपी होती है हमारी असली ताकत हमारी जीत का रास्ता। आज की कहानी एक ऐसी ही महिला की है। जब उसका बेटा और बहु उसे छोड़ कर शहर चले गए, तो उसका दिल तूट गया। लेकिन हार मानने की बजाए, उसने अपने दम पर एक नई शुरुवात की कैसे एक साधारन महिला ने अपने आत्म विश्वास और मेहंत से अपने जीवन को फिर से खड़ा किया, और कैसे उसकी यह जगनी हमें सिखाती है कि मुश्किले हमें तोड़ने के लिए नहीं, बल यह कहानी है हिम्मत, संधर्ष और सच्ची जीत की सुवागत है, आप सभी को हमारे चैनल मंग टिप्स तु सक्सेस पर चलिए कहानी को सुरु करते हैं रामबती एक साधारण, महनती और सच्चे दिलवाली महिला थी, जिसने अपने पती के निधन के बाद, अकेले ही अपने बेटे राकेश को पाला पोसा वो गाव में रहती थी, जहां उसकी जिन्दगी शांत, लेकिन संधर्ष पूर्ण थी हर दिन वो अपने खेतों में काम करती, घर के छोटे मोटे काम निप्ताती और गाव के लोगों से मिलती जुलती रहती थी रामबती के जीवन का सबसे बड़ा सुख था उसका बेटा राकेश, वह बचपन से ही होशियार और महनती था गाव की मिक्टी में पलेबधे होने के बावजूद, राकेश के मन में शहर जाने और एक बड़ा आदमी बनने का सपना था राकेश की शादी सीमा से हो गई, जो शहर में पलीबधी थी शादी के बाद सीमा को गाव की जिन्दगी कुछ कठिन और बोजिल लगने लगी उसका सपना था कि वो और राकेश शहर जाकर एक आरामदायक जीवन बिताएं राकेश भी धीरे-धीरे सीमा के विचारों से प्रभावित होने लगा दोनों ने सोचा की गाव में रहकर वे अपनी इच्छाएं और सपने पूरे नहीं कर सकते इसलिए उन्होंने शहर जाने का फैसला कर लिया राकेश और सीमा का यह फैसला रामवती के लिए किसी सदमे से कम नहीं था उसने अपने बेटे से कई बार बात करने की कोशिश की, बेटा, गाउं की मिक्टी तुम्हारी जड़े है यहाँ जो अपनापन और सुकून है, वो शहर में कहा मिलेगा, रामवती ने उन्हें गाउं में रहने के कई फाइदे बताएं यहाँ उनका अपना घर था, अपने खेट थे और अपने लोग थे पर राकेश और सीमा ने ठान लिया था कि वे शहर जाएंगे वे अपनी मा की बातों को समझने की बजाएं अपने सपनों के पीछे भागने लगे रामवती की सारी कोशिशें बेकार गई आखिरकार एक दिन राकेश और सीमा ने शहर जाने का फैसला कर लिया राकेश ने अपनी मा से कहा मा हमें यहाँ भविश्य नहीं दिखता मैं तुम्हें कभी तकलीफ में नहीं देख सकता लेकिन हमें आगे बढ़ने के लिए यह कदम उठाना होगा रामबती ने यह सुनकर खुद को बहुत अकेला महसूस किया उसने आशू भरी आखों से अपने बेटे और बहु को विदा किया लेकिन उसका दिल तूट गया था बेटे और बहु के जाने के बाद रामबती का घर सूना हो गया उसे हर कोने में बेटे और बहु की यादे सताने लगी वह दिन भर घर के कामों में खुद को व्यस्त रखती लेकिन दिल की खालीपन को भर नहीं पाती जब भी राकेश का नाम सुनती उसका दिल दुख से भर जाता रामबती ने खुद से कहा मैं अपने बेटे को रोप नहीं सकी लेकिन जिन्दगी आगे बढ़ती है मुझे भी किसी न किसी तरह अपने जीवन को फिर से सवार ना होगा रामबती की सबसे करीबी सहेली नीलम थी जब उसने देखा कि रामबती कितनी उदास और अकेली हो गई है तो वो उसे समझाने आई रामबती ये उदासी तुम्हारे चहरे पर अच्छी नहीं लगती तुम तो हमेशा से एक मजगूत और आत्मनिर्भर महिला रही हो तुम अपनी जिन्दगी को फिर से शुरू कर सकती हो नीलम ने कहा रामबती ने उदासी से कहा कैसे नीलम? मैं क्या करूँ? मेरे पास अब कोई रास्ता नहीं बचा है नीलम ने उसे एक बहतरीन सुझाव दिया तुम्हारे हाथों के बने समोसे गाउं में मशूर है क्यों न तुम समोसे बेचने का काम शुरू करो इससे तुम्हें व्यस्तता भी मिलेगी नीलम हंस्ते हुए बोली लोग क्या कहेंगे इस पर मत जाओ मेहंत से कमाई की रोटी सबसे स्वादिष्ट होती है और फिर तुम्हारे समोसे का स्वाद ऐसा है कि लोग खुद तुम्हारे पास आएंगे रामवती ने नीलम की बातों पर विचार किया और ठान लिया कि वहा हार मानने वाली नहीं है अगले ही दिन उसने समोसे बनाने की तैयारी शुरू कर दी उसने अपने पुराने बरतन निकाले मसालों को अच्छे से तैयार किया और पूरे दिल से समोसे बनाए उसने गाँ के मुख्य चौराहे पर अपना समोसे का ठेला लगाया शुरुवात में उसे घबराहट हुई लेकिन उसने अपनी मेहंत पर विश्वास रखा धीरे-धीरे गाव के लोग उसके ठेले पर आने लगे और उसके समोसे का स्वाद सभी को भागया शुरू में रामवती को बहुत मेहंत करनी पड़ी, रोज नए ग्राहकों के लिए वह समोसे बनाती, ठेले पर बैठती और ग्राहकों की सेवा करती लेकिन उसकी मेहंत रंग लाने लगी गाउ में उसके समोसे मशूर हो गए लोग उसकी तारीफ करने लगे और उसका धंधा बढ़ने लगा कुछ ही महीनों में उसकी कमाई भी बढ़ने लगी अब रामवती के पास न केवल आर्थिक स्थिर्ता थी, बलकि उसका आत्मसम्मान भी लोट आया था इसी बीच शहर में राकेश और सीमा को कठिनाईयों का सामना करना पड़ा राकेश की नौकरी छूट गई और सीमा गरभवती हो गई थी शहर की पेस्तररार जिंदगी ने उनके सारे सपने तोर दिये थे दोनों को एसास हुआ कि वे जिकनी उम्मीदे लेकर शहर आये थे वो पूरी नहीं हो रही थी अब उनके पास ना तो कोई सहारा था और ना ही कोई उम्मीद तब उन्होंने मा की याद की जो गाव में अकेली थी राकेश और सीमा ने फैसला किया कि वे वापस गाव लोटेंगे उन्हें अब महसूस हुआ कि गाव की सादगी में जो सुख और सुकून था वो शहर की चमकदमक में कहीं खो गया था उन्होंने सोचा कि अब वे अपनी मा से माफी मांगेंगे और उसके साथ रहकर अपनी जिन्दगी को नए सिरे से शुरू करेंगे गाव लोटकर राकेश और सीमा सीधा रामवती के पास गए राकेश ने मा के सामने सिर जुका लिया मा, हमने बहुत बड़ी गल्ती की हम तुम्हारे प्यार और गाव की एहमियत को समच नहीं पाए हमें माफ कर दो, रामवती का दिल तो हमेशा से अपने बेटे के लिए धड़कता था उसने राकेश और सीमा को गले से लगाया और उन्हें माफ कर दिया अब राकेश, सीमा और रामवती ने मिलकर एक नई शुरुवात की राकेश ने ठेले का काम संभालने में अपनी मा की मदद करनी शुरू कर दी और सीमा भी घर के कामों में जुट गई तीनों ने मिलकर समोसे का व्यवसाय और भी बढ़ाया नीलम को जब रामवती की इस सफलता के बारे में पता चला तो वह बेहत खुश हुई देखा मैंने कहा था ना कि तुम अपनी जिन्दगी को फिर से संभार सकती हो नीलम ने हंस्ते हुए कहा रामवती ने उसकी बात मानकर जो कदम उठाए थे वो उसे नई जिन्दगी की ओर ले गए थे रामवती के समोसे का ठेला अब पूरे गाव में मशूर हो गया था लोग दूर-दूर से उसके समोसे खाने आते थे उसकी मेहंत और आत्म विश्वास ने उसे गाव का सम्मानित नागरिक बना दिया था राकेश और सीमा ने भी अपनी मा के साथ गाव में ही रहने का फैसला कर लिया रामवती ने अपनी जिन्दगी में जो उतार चढ़ाव देखे थे उन्होंने उसे और भी मजबूत बना दिया था उसने अपने बेटे और बहु को माफ कर दिया और अपने समोसे के व्यवसाय से अपने परिवार को सहारा दिया अब वह गर्व से कह सकती थी कि उसने अपनी जिन्दगी की सबसे बड़ी लड़ाई जीती थी और इस तरह रामवती ने अपने संधर्ष और मेहंत से एक ऐसी मिसाल कायम की जो हमें सिखाती है कि कोई भी परिस्थिती कितनी भी कठिन क्यों न हो अगर हम हिम्मत और धैर्य से काम लें तो हम अपने सपनों को सच कर सकते हैं रामवती का सफर सिर्फ समोसे बेचने तक सीमित नहीं था बलकि यह एक यात्रा थी आत्म निर्भरता, आत्म सम्मान और नई शुरुवात की अपने बेटे और बहु के वापस लोटने के बाद भी उसने न सिर्फ उन्हें माफ किया बलकि अपने व्यवसाय को जारी रखते हुए उन्हें भी अपने साथ शामिल किया यह कहानी हमें यही सिखाती है कि जीवन में मुश्किलें तो आएंगी लेकिन अगर हम डटकर सामना करें तो जीत हमारी ही होती है मुश्किलें हमें तोरने के लिए नहीं बलकि हमें और मजबूत बनाने के लिए आती हैं आपकी जिन्दगी में भी ऐसे पल आते हैं जब चुनौतियां आपको जुका देती हैं लेकिन याद रखिए हर मुश्किल के बाद एक नया सवेरा आता है जैसे रामवती ने अपने सपनों को नया रूप दिया वैसे ही आप भी अपने जीवन की नई शुरुवात कर सकते हैं तो अगर आप भी अपने जीवन में बदलाव लाना चाहते हैं तो कभी हार मत मानिये, महंत कीजिये और यकीन मानिये, सफलता जरूर मिलेगी ऐसे ही प्रेनादायक कहानी के लिए जुड़े रहिए और अपने जीवन की दिशा बदलने के लिए आज ही पहला कदम उठाइए